हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Studyforcivilservices में और हमारी टेस्ट सीरीज़ जारी है और आज टेस्ट नंबर टू है। और आइए देखते हैं बिना टाइम वेस्ट किए, क्योंकि टाइम ही तो नहीं है हमारे पास। तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से और ये पहला क्वेश्चन हिस्ट्री से है। ब्रिटिश शासन के दौरान उत्तराखंड में नजूल भूमि का सामाजिक आर्थिक प्रभाव क्या था? ये चार ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं, आप समझ सकते हैं कि इसमें कृषि उत्पादकता में वृद्धि हुई, इसके परिणाम स्वरूप जनजाति समुदायों का विस्थापन हुआ, इनके परिणाम स्वरूप भूमि और धन का पुनर्वितरण हुआ, इनके परिणाम स्वरूप शहरीकरण में वृद्धि हुई। जाहिर सी बात है कि नजूल भूमि के लिए रजिस्ट्रेशन या उस तरह की चीज़ें ज़रूरत नहीं पड़ती, तो बहुत लोगों ने इसको ऑक्यूपाई कर लिया होगा। इससे क्या हुआ होगा, शहरीकरण में वृद्धि हुई होगी। तो इसका आंसर क्या होता है, डी। क्वेश्चन नंबर टू, राजस्व पुलिस प्रणाली का उत्तराखंड में भूमि विवादों पर क्या प्रभाव पड़ा? इससे भूमि विवादों में कमी आई थी, इससे भ्रष्टाचार बढ़ा था, इसमें भूमि विवादों की अधिक कुशल समाधान हुआ था, इसके परिणामस्वरूप स्थानीय समुदायों और सरकार के बीच संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हुई थी। तो काफ़ी क्लोज ऑप्शंस हैं। रिवेन्यू पुलिस की बात हो रही है, इसका उत्तराखंड के भूमि विवादों पर क्या प्रभाव पड़ा? इस, इससे भूमि विवादों का अधिक कुशल समाधान हो पाया। ठीक, काफ़ी अच्छा ऑप्शन है ये। इससे भूमि विवादों का अधिक कुशल से, कुशलता से समाधान हो पाया। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर हो गया सी। उत्तर प्रदेश से अलग अलग, उत्तर प्रदेश से एक अलग राज्य के रूप में उत्तराखंड के गठन के पीछे मुख्य कारण क्या था? आसान सवाल है। सांस्कृतिक मतभेद, प्रशासनिक सुविधा, आर्थिक विकास, उपरोक्त में से सभी। थर्ड का आंसर क्या हो जाएगा, डी। चौथा, उत्तराखंड सरकार द्वारा शुरू की गई किस योजना का उद्देश्य बेरोजगार युवाओं को अपना उद्यम शुरू करने के लिए ऋण प्रदान करना था? उत्तराखंड सरकार पूछ रहा है तो प्रधानमंत्री का तो बात ही नहीं हो सकती इसमें, दीनदयाल उपाध्याय का संबंध इस चीज़ से है, तो इसका आंसर है आपका सी। चौथे का क्या है, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली। आप लोग एक काम करिएगा मेरे कहने पर कि वीर चंद्र गढ़वाली योजना की शुरुआत कब हुई थी, क्या पर्पस था और मौजूदा में इसका स्टेटस क्या है, इस बारे में ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमेशा एग्जाम में आने के लिए तैयार रहता है यहाँ से क्वेश्चन। उत्तराखंड के आर्थिक विकास में सहकारी समितियों की क्या भूमिका है? किसानों को ऋण सुविधाएँ प्रदान करना, कृषि उपज के लिए उचित मूल्य सुनिश्चित करना, है ना, और स्वरोजगार के अवसरों को बढ़ावा देना, और इनमें से सभी। आसान सवाल, ऐसे केसेस में अधिकतर संभावना किस चीज़ की होती है? ऑल ऑफ द अबव। तो इसका आंसर भी क्या है, ऑल ऑफ द अबव ही है।
निम्नलिखित में से कौन सा उत्तराखंड में पंचायती राज के त्रिस्तरीय संरचना का हिस्सा नहीं है? ग्राम पंचायत से आप परिचित हैं, जिला पंचायत से परिचित हैं, ब्लॉक पंचायत से भी आप परिचित हैं, राज्य पंचायत से आप परिचित नहीं हैं, तो इसका आंसर क्या है? D. We have nothing to do with the what state panchayat जैसी कोई चीज़ नहीं होती, त्रिस्तर होते हैं, आपको पता ही है। 2017 में जब राज्य को खुले में शौच मुक्त घोषित किया गया था तो उस समय उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन थे? त्रिवेंद्र सिंह रावत। ठीक, त्रिवेंद्र सिंह रावत 2017 से लेकर 2022 तक थे। उसके बाद हम देखते हैं कि किस तरीके से दो नए मुख्यमंत्री और मिल जाते हैं पिछले कार्यकाल में, ये चार साल तक के लिए थे। एट्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तराखंड सरकार द्वारा कार्यान्वित औद्योगिक नीति का फोकस क्षेत्र नहीं है? देखिए, औद्योगिक नीति में हमको कई प्रकार की चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी ही, जाहिर सी बात है। स्किल डेवलपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी ही, पर्यटन को बढ़ावा मिलना ही चाहिए, जाहिर सी बात है। कृषि विकास का इससे कोई संबंध नहीं है, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? डी। आठवें का आंसर क्या हो गया? डी। उत्तराखंड में स्वरोजगार के अवसरों को बढ़ावा देने में सहकारी समितियों की क्या भूमिका है? लगभग एक अभी ऐसा ही क्वेश्चन हमने देखा था, उसका आंसर भी उपरोक्त सभी था, इसका आंसर भी क्या है? उपरोक्त सभी ही है। आज के पेपर में अधिकतर क्वेश्चन शुरुआत में उत्तराखंड के हैं। ठीक, उत्तराखंड सरकार द्वारा शुरू की गई किस योजना का उद्देश्य राज्य में जैविक कृषि को बढ़ावा देना है? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, वीरचंद्र सिंह गढ़वाली जैविक खेती योजना या प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। इसका आंसर है सी, वीरचंद्र सिंह गढ़वाली जैविक योजना। जबकि जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, कृषि सिंचाई, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है, इन सब के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि ये योजना शुरू कब हुई और इनका पर्पस क्या है। तो इन सभी के बारे में आप पढ़ेंगे। ठीक है, फसल बीमा योजना से संबंध किससे है कि अगर मौसम के ख़राब होने की वजह से जब फसल बर्बाद हो जाती है तो हम इंश्योर कर सकते हैं किसान को, ये सरकार ने वादा किया है किसानों से। क्वेश्चन नंबर इलेवन, उत्तराखंड राज्य सरकार ने लोक कलाओं के संरक्षण एवं संवर्धन हेतु किस संस्था की स्थापना की है? उत्तराखंड संस्कृत अकादमी, उत्तराखंड साहित्य अकादमी, उत्तराखंड संगीत नाटक अकादमी या उत्तराखंड ललित कला अकादमी? तो इसका आंसर है उत्तराखंड साहित्य अकादमी की स्थापना करी गई है लोक कलाओं को संरक्षित करने के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार के लिए आ सकता है। ट्वेल्थ, पारंपरिक कलाओं के पुनरुद्धार के लिए उत्तराखंड सरकार द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई? कला संपदा योजना, कला संरक्षण योजना, कला विकास योजना, कला शिक्षा योजना। क्वेश्चन तो आसान है, लेकिन जो ऑप्शन दिए हैं इसमें काफ़ी क्लोज हैं, खोज पाना मुश्किल है। आंसर इसका है कला संपदा योजना। ठीक, सॉरी, कला संरक्षण योजना इसका आंसर है।
थर्टींथ, उत्तराखंड सरकार द्वारा आयोजित विरासत मेला का मुख्य उद्देश्य क्या है? पर्यटन को बढ़ावा देना, कृषि को बढ़ावा देना, स्थानीय संस्कृति और विरासत को बढ़ावा देना या खेलों को बढ़ावा देना। खेलों को बढ़ावा देने से कोई मतलब है नहीं। आंसर इसका क्या है आपका? पर्यटन को बढ़ावा देना से। विरासत मेले की शुरुआत का उद्देश्य यही है। गढ़वाली और कुमाऊनी भाषाओं के संरक्षण और संवर्धन के लिए उत्तराखंड सरकार ने कौन सी पहल की है? देखिए, भाषाओं का संरक्षण भी जरूरी है और सरकारों को ही आगे आना पड़ता है, इसके लिए जाहिर सी बात है। हम कह सकते हैं कि भाषा अकादमियों की स्थापना करी गई है इस प्रकार के संरक्षण और संवर्धन के लिए। उत्तराखंड का पारंपरिक लोकगीत कौन सा है जिसमें देवी देवताओं की कहानियां गाई जाती हैं? आसान सा सवाल, जागर। कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें आपको सॉल्व करने में। उत्तराखंड का पारंपरिक वाद्य यंत्र कौन सा है जो वायलिन जैसा दिखाई पड़ता है? वायलिन आप जानते ही हैं। तो दमाऊ, मसक भाजा, तुरही, इन सब के बारे में भी पढ़िएगा। ये फूक यंत्र हैं कि वाद्य यंत्र किस प्रकार के हैं, इनसे भी क्वेश्चन आते हैं। फिलहाल इसका आंसर क्या है? रब्बाब। सेवनटीन्थ, अपनी खूबसूरत झील के लिए जाना जाने वाला उत्तराखंड का प्रमुख पर्यटन स्थल, जाहिर सी बात है कि ये सारे उत्तराखंड में है ही नहीं, तो इसका आंसर क्या होगा? नैनीताल। उत्तराखंड के किस त्यौहार में चार देवताओं का उनके शीतकालीन निवास स्थान पर ले जाने वाला जुलूस शामिल होता है? नंदा देवी राजजात। ये राजजात है, इसमें गलत लिख दिया है, राजजात होना चाहिए, ठीक, यही इसका क्या है, सही आंसर भी है। गुड़, घी और आटे से बनी उत्तराखंड की पारंपरिक मिठाई कौन सी है? गुलाब जामुन, जलेबी, रसगुल्ला, ये तो पूरे भारत में मिलती है आपको। बाल मिठाई यहाँ की विशेषता है, तो इसका आंसर क्या होगा? बाल मिठाई, ठीक है। खीम सिंह रौतेला, अल्मोड़ा। आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड की किस कला में प्राकृतिक रंगों से कपड़े पर पेंटिंग की जाती है? पहाड़ी लघु चित्र, जबकि मधुबनी, वारली, पट्टचित्र ये यहाँ के नहीं है, ठीक है। ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का मस्तिष्क माना जाता है? हाँ, अब देखिए जो आगे क्वेश्चंस दिए गए हैं इसमें ये कंप्यूटर्स के हैं और इसे हम हिंदी के साथ साथ तो इंग्लिश में पढ़ना हमें ज़्यादा बेटर रहेगा। Which of the following is considered to be the brain of the computer, पता ही होगा आपको, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट अर्थात सीपीयू। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए। निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का मस्तिष्क माना जाता है? सीपीयू। कंप्यूटर शब्दावली में आई ओ शब्द का क्या अर्थ है? इनपुट आउटपुट, ठीक, आसान सवाल 22 का ए। कंप्यूटर प्रोग्राम के निर्देशों को निष्पादित करने के लिए कौन सा घटक जिम्मेदार है? Which component is responsible for the executing instruction of a computer program? CPU again is the right answer, CPU. Analog signal को डिजिटल सिग्नल में बदलने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है?
ताकि कंप्यूटर उन्हें प्रोसेस कर सके। Which device is used to convert analog signals to digital signals? Spelling गलत है ये, एनालॉग होना चाहिए, A N A L O G, signals to digital signals so that the computer can process them. इसका आंसर क्या होना चाहिए? जैसे मॉडेम का फुल फॉर्म क्या होता है? मॉड्यूलेटर, डी मॉड्यूलेटर, है ना, राउटर, स्विच, हब। इसका आंसर क्या होगा? मॉड्यूलेटर, डी मॉड्यूलेटर, यानी कि मॉडेम। कंप्यूटर संचालन में स्कैनर का प्राथमिक कार्य क्या है? What is the meaning, what is the use of the scanner? Graphics प्रदर्शित करना, हार्ड कॉपी जानकारी को डिजिटल प्रारूप में परिवर्तित करना, इंटरनेट से जुड़ना या डाटा भंडारण, storing data. What is the primary function of scanner in a computer operations? Displaying graphics, converting hard copies information into digital format या कनेक्टिंग टू द इंटरनेट। तो इसका आंसर है स्कैनर का converting hard copy information into digital format is the right answer. अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? Which of the following is not a output device? Printer, speaker, monitor, keyboard. आसान सा सवाल है, keyboard is always a input device not output. Computer संचालन में प्लॉटर का क्या कार्य है? स्क्रीन पर ग्राफिक्स प्रदर्शित करना, कागज पर उच्च गुणवत्ता वाले ग्राफिक्स प्रिंट करना, डाटा भंडारण यानी कि डाटा स्टोरेज या इंटरनेट से जुड़ना। बड़े सरल से ऑप्शन दिए गए हैं। आंसर इसका क्या है? बी, कागज पर उच्च गुणवत्ता वाले ग्राफिक्स प्रिंटर करना, यानी कि displaying graphics on the screen, sorry printing high quality graphics on paper. 28, अ, कौन सा, कौन से उपकरण में कंप्यूटर को टेलीफोन लाइनों पर संचालन करने की जरूरत होती है? इसका भी बहुत ही सरल सा, सरल सा आंसर है, मॉडेम। निम्नलिखित में से कौन सा गैर स्थिर यानी कि नॉन वोलेटाइल मेमोरी है? पिछले पेपर में भी हमने डिस्कस किया ही था। 29, रीड ओनली मेमोरी, ROM। आसान सवाल, लेकिन कई बार क्या होता है, रिपीट होता है। नेटवर्क सुरक्षा में फायरवॉल का प्राथमिक कार्य क्या है? नेटवर्क ट्रैफिक की निगरानी करना और अना-, अ, अनधिकृत पहुंच को रोकना, अर्थात monitoring network traffic and blocking unauthorised access. अच्छा, अब शुरू होता है यहाँ से हिस्ट्री के क्वेश्चन कुछ। स्वदेशी आंदोलन की आधिकारिक घोषणा कब करी गई थी, ये आपको पता ही होगा, 1905। स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत 1905 में हुई थी। इसके रिस्पॉन्स में हुई थी बंगाल विभाजन, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं कि ये एक एंटी बंगाल पार्टीशन आंदोलन था ये, है ना। एंटी बंगाल पार्टीशन क्या था, ये आंदोलन था, 1905 में हुई थी बंगाल से।
कांग्रेस में उग्रवाद चरण के प्रमुख नेता कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले और फिरोज मेहता नहीं। साधारण सी बात है, इसका आंसर क्या है? बाल गंगाधर तिलक, बी बाल पाल लाल 1905 के आगे। 1909 के अधिनियम को इस नाम से भी जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 33 भारतीय परिषद अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम, मॉर्ले मिंटो सुधार या मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। बहुत ही आसान क्वेश्चन, कई बार रिपीट हुआ है। इसका आंसर क्या है? सी, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म। मॉर्ले थे कौन? सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट, और मिंटो कौन थे? वाइसरॉय। तो मुसलमान, मुसलमानों को इसमें क्या मिल गया था? सीटें आवंटित की गई थी। ठीक है, एक तरीके से कह सकते हैं कि सेपरेट इलेक्टोरेट, पृथक निर्वाचन क्षेत्र आवंटित कर दिए गए थे। किस अधिनियम ने भारत के केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी थी? बहुत शानदार क्वेश्चन है। एक बार ये सारे एक्ट जो हैं जो 1947 से पहले के हैं वो एक बार नज़र मार लीजिएगा। ज़्यादा हाई फाई किताब देखने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी ल्यूसेंट वाली किताब से भी रिवाइज कर सकते हैं, काफ़ी कुछ चीज़ें उसमें दी हुई हैं। वेरी इंपॉर्टेंट। इसका आंसर है पिट्स इंडिया एक्ट। ठीक है, Pitt's India Act is the right answer. किस अधिनियम ने भारत के केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी थी? सिंधु घाटी सभ्यता किसके लिए जानी जाती थी? शहरी नियोजन, कृषि, व्यापार, वाणिज्य, उपरोक्त सभी। इन सभी के लिए जानी गई है, इन सभी के लिए जानी गई है कौन सी सभ्यता? सिंधु घाटी सभ्यता। ठीक, हिंदू महासभा के गठन का निम्नलिखित में से कौन सा कारण था? हिंदू महासभा के गठन का निम्नलिखित में से कौन सा कारण था? धर्मनिरपेक्षता को बढ़ाना, मुस्लिम लीग के प्रभाव का मुकाबला करना, ब्रिटिश राज का समर्थन करना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विरोध करना। दरअसल मुस्लिम लीग की स्थापना जो 1906 में हुई थी, एक काउंटर पॉइज तैयार करना उसका जरूरी था, तो हिंदू महासभा की स्थापना भी इसी उद्देश्य से की गई थी कि मुस्लिम लीग के प्रभाव को कम किया जा सके। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि हिंदू महासभा जो है वो उतनी सफल एक कह सकते हैं कि संस्था नहीं स्थापित हो पाई जितने कि मुसलमानों के लिए मुस्लिम लीग बन के तैयार रही। क्यों? क्योंकि कांग्रेस भी साथ साथ एक तरीके से वही काम कर रही है जिस तरीके से क्या करने वाली थी हिंदू महासभा। तो हम कह सकते हैं कि जब हिस्ट्री जब पढ़ेंगे मॉडर्न इंडिया में कम्युनलिज्म वाला चैप्टर यानी कि संप्रदायवाद वाला, तब जाके चीज़ें आपको ये सारी समझ में आएंगी। ठीक, थर्टी सेवन, नवपाषाण चरण के दौरान सिंधु सिंधु क्षेत्र के बाहर देहाती और कृषि समुदाय मुख्य रूप से कहाँ पर थे? इसको मैं थोड़ा सा मैप के जरिए सम, समझ सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कि ये तो हो गया इंडिया का नक्शा, ठीक है, और ये वाला जो इलाका है ये है आपका सिंधु घाटी सभ्यता। तो सिंधु घाटी सभ्यता वाला इलाका हो गया। ये तो चल रही है अर्बन सिविलाइजेशन, अर्थात यहाँ पर क्या चल रही है, शहरी सभ्यता। जो इसके बाहर वाले क्षेत्र थे उन्हीं दिनों अर्थात ढाई हज़ार ईसा पूर्व से लेकर 1750 ईसा पूर्व के बीच में जो क्षेत्र इससे बाहर थे उनको कहते क्या थे? उनको कहते थे पेस्टोरल कम्युनिटी। क्या कहते थे उनको? पेस्टोरल कम्युनिटी, अर्थात जो पशुचारण वाले लोग थे, ठीक है, चरवाहे, वो लोग रहा करते थे और उन्होंने भी अपनी संस्कृति का विकास किया। समझ रहे बात को? तो इसका विकास हुआ है दक्कन के पठार में, यानी कि डेक्कन प्लेट्यू में। अच्छा क्वेश्चन है थर्टी सेवन का बी। जवाहरलाल नेहरू के विकसित समाजवादी समाज के दृष्टिकोण के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? नेहरू एक मिश्रित अर्थव्यवस्था में विश्वास करते थे, बिल्कुल करते थे, और रशियन मॉडल है ये जिसको अडॉप्ट किया गया। नेहरू के दृष्टिकोण में राज्य नियंत्रण औद्योगिकरण शामिल था। नेहरू कृषि सुधार और भूमि पुनर्वितरण में विश्वास नहीं करते थे, ये बात गलत है। भूमि कृषि सुधार और भूमि पुनर्वितरण में भी इनका विश्वास था। तो इसका आंसर क्या होगा? सी। प्रारंभिक मध्ययुगीन भारत में चोल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? देखिए, चोल साम्राज्य एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साम्राज्य है भारत के इतिहास का, पूर्व मध्यकालीन भारत में। और इसकी स्थापना आप जानते हैं कि जहाँ पर आज का जो तमिलनाडु वाला इलाका है यहाँ पर हुआ था, ठीक है। तो इसकी स्थापना किसने करी है? विजयालय चोल ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है उत्तराखंड पीसीएस के लिए या यूपी पीसीएस के लिए अगर आपको पढ़ना हो तो आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी ध्यान से, ठीक है। स्टडी ऑफ सिविल सर्विस में आपके लिए कई सारी सुविधाएँ मौजूद हैं। इससे रिलेटेड जितने भी पेड ग्रुप्स हैं वो आप परचेज़ कर सकते हैं सस्ते में और आने वाले एग्ज़ाम में अपनी सफलता सुनिश्चित कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने फिर से रोक दे रहा हूँ, ये रहे व्हाट्सएप नंबर्स, इसमें आप कॉल कर सकते हैं और आपको ये पीडीएफ भी मिल सकती है और उसके एक्सप्लेनेशंस के साथ आंसर भी मिलेंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आप बात रहेगी एग्ज़ाम के लिए, ठीक। किस सुधार आंदोलन का उद्देश्य भारत में सती प्रथा और बाल विवाह को समाप्त करना था? स्पष्ट रूप से नजर आ रहा है ब्रह्म समाज, अठारह सौ उनतीस, राजा राम मोहन रॉय, ठीक है। मुख्य रूप से उसका उद्देश्य वैसे सती प्रथा था और आप जानते होंगे उस समय के लॉर्ड विलियम बेंटिक के सहयोग से इस प्रथा पर क्या कर दिया गया था, इसको समाप्त कर दिया गया था। तो आंसर क्या है इसका? ब्रह्म समाज। न्यायपालिका का प्राथमिक कार्य क्या है? कानून बनाना? जी नहीं। कानून कहाँ बनता है? संसद में। कानून लागू करना? जी नहीं। ये भी काम भी किसका है? सरकार का। कानून की व्याख्या करना? जी हाँ, ये काम है किसका? न्यायपालिका का प्राथमिक कार्य यही है कि कानूनों की व्याख्या की जाए। इंटरप्रिटेशन। दबाव समूह लोकतांत्रिक व्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं क्योंकि वे सरकार को उखाड़ फेंक सकते हैं, जनमत और नीति निर्माण को प्रभावित कर सकते हैं, नई राजनीतिक दल की स्थापना कर सकते हैं और सरकार को वित्तीय सहायता प्रदान कर सकते हैं। सरकार को उखाड़ फेंकने से तो कोई मतलब ही नहीं है। दबाव समूह एक काम करता है जो अपने पक्ष में कुछ चीज़ें करवा सकता है, ठीक है। पॉलिटिकल साइंस में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंस है इस प्रेशर ग्रुप्स को समझने के लिए। इसमें आ सकता है क्वेश्चन आंसर, जनमत और नीति निर्माण को प्रभावित कर सकते हैं, ठीक है, दबाव समूह।
जैसे कि किसान एक बहुत बड़ा कह, कह सकते हैं कि बहुत बड़ा प्रेशर ग्रुप है, इंडस्ट्रीज का प्रेशर ग्रुप है जो किसके ऊपर दबाव लगाता है, सरकार के ऊपर, और दबाव लगाकर अपनी मांगे मनवाना, इस प्रकार के ग्रुप्स का क्या होता है, असली काम होता है। भारत में सरकार के किस अंग को संविधान में संशोधन करने की शक्ति प्राप्त है? नो डाउट संसद में ही ये सारे काम होते हैं। संसद को किस, क्या, किस चीज़ का अधिकार प्राप्त है? संविधान के संशोधन करने का अधिकार शामिल है। ठीक है, संसद में जो कानून बनता है वो सही मायने में बना है ढंग से, कहीं मौलिक अधिकार तो प्रभावित नहीं हो रहे हैं, इस सब की समीक्षा जिसको हम जुडिशल रिव्यू कहते हैं वो कौन करता है? उच्चतम न्यायालय अर्थात सुप्रीम कोर्ट करता है। ठीक, भारतीय संविधान के किस संशोधन में मौलिक कर्तव्यों का अवधारणा प्रस्तुत की गई? बहुत ही आसान सा सवाल, कई बार रिपीट हुआ है। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था, रूस से लिया गया है। सरदार स्वर्ण स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर इसको लागू किया गया। जब लागू किया गया था तो कुल मौलिक कर्तव्यों की संख्या दस थी, आज की डेट में कितनी है? ग्यारह है। ग्यारहवें कौन सा है मौलिक कर्तव्य, कौन सा है ग्यारह? बच्चों को वो शिक्षा प्रदान करना छः से चौदह वर्ष वाले जो हैं। ठीक, तो ये सारी चीज़ें इससे संबंधित हैं। भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट, ड्राफ्टिंग कमेटी में सेवन मेंबर्स थे, जिसके अध्यक्ष कौन थे? बी आर अंबेडकर। बहुत सरल क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट, काफ़ी रोल इन्होंने निभाया था संविधान के निर्माण में। भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों से संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, पार्ट्स पहले याद करने होते हैं, पार्ट्स में कौन कौन से आर्टिकल होते हैं उनको बाद में देखना होता है, और इस प्रकार से आप आर्टिकल्स और पार्ट दोनों को साथ साथ याद करके रख सकते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? भाग आठ। वेरी इंपॉर्टेंट, मैं इसको इंपॉर्टेंट मानूंगा। एग्जाम में कभी कभी बैठे बैठे याद नहीं आता है, तो सभी भाग देख लीजिए कम से कम कि किस भाग में क्या चीज़ें हैं। Okay, next question, question number forty seven, वैधानिक निकायों की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति या राज्यपाल के एक कार्यकारी आदेश के द्वारा, संसद या राज्य राज्य विधानमंडल में पारित एक प्रस्ताव के द्वारा, संसद या राज्य विधानमंडल के एक अधिनियम के द्वारा, या सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के द्वारा। वैधानिक निकाय देखिए इसको क्या होता है इंग्लिश में कहते हैं statutory body are established by an executive order formed by the president और the governor, a resolution passed in the parliament or legislature, an act of the parliament or state legislature, or the Supreme Court of or High Court. इस तरह की चीज़ें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में तो हो ही नहीं सकती, है ना। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में इस तरह की चीज़ें नहीं हो सकती। तो कहाँ पर इसकी स्थापना होनी चाहिए? इसकी स्थापना होनी चाहिए संसद या राज्य विधानमंडल में अधिनियम पारित करके। ठीक है, तो आप पता लगाइएगा कि हमारे संविधान में ऐसी कौन-कौन सी वैधानिक निकाय हैं जिसका उल्लेख किसी आर्टिकल में नहीं है। ओके, प्लीज़ फाइंड आउट और इसको कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे बताइएगा। नियामक निकायों के पास वो शक्ति नहीं है के पास कौन शक्ति नहीं है? कानूनों और विनियमों को लागू कर, लागू करना, यानी कि जो स्टैचुरी बॉडी है, रेगुलेटरी बॉडी, इनके पास कौन सी पावर नहीं है, ये पूछा गया है। कानूनों और विनियमों को लागू करने की, कानून बनाने की, कुछ विशेष प्रकार की गतिविधियों का पर्यवेक्षण और नियंत्रण करने की, उपभोक्ता अधिकारों का संरक्षण करने की। हम्म रेगुलेटरी बॉडी को कानून बनाने की कोई पावर नहीं है, ये पावर तो संसद के पास ही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, अर्धन्यायिक निकाय न्यायालयों से इस मायने में भिन्न है कि वे कानूनों की व्याख्या कर सकते हैं, अपने निर्णयों को लागू कर सकते हैं, उन्हें साक्ष्य के सख्त नियमों का पालन नहीं करना पड़ता, जुर्माना और कारावास दोनों लगा सकते हैं। यानी कि जो क्वासी जुडिशियल बॉडीज़ हैं वो किस प्रकार से कोर्ट से डिफरेंट हैं। They do not have to follow strict rules of evidence. ठीक है, ये थोड़ा सा इसमें भिन्न है जो कि कोर्ट्स के मामले से। यहाँ पर हम देखते हैं कि साक्ष्य को सख्त, साक्ष्य को संबंध में सख्त नियमों का पालन नहीं करना पड़ता है। तो इसका आंसर क्या है? सी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करते हैं? बहुत ही आसान सा सवाल, हमारे उपराष्ट्रपति, जिसका उल्लेख इसमें आर्टिकल 63 में है। तो फिलहाल के लिए इस सेशन में 50 क्वेश्चन, अगले 50 क्वेश्चन आपको नेक्स्ट सेशन में रात को 9 बजे के आसपास पहुंच जाएंगे। तब तक तैयारी करते रहिए, रिवीजन करते रहिए और जो संबंधित चीज़ें इससे हो सकती हैं उसको भी देखते रहिए। Thank you.